पश्चिम बंगाल की राजदानी कॉलकता में बागू हाटी छेत्र में नजूल पार्क उनमें सम्मीती ने देवी दुरगा के साथ मुख्य मंतरी ममता विनर जी की एक मुर्ती लगाने का फैसला किया है जिसके बाद विवाद छिड़ गया है इसको लेकर बीजेपी नेता ने सीम ममता पर निशाना साधा है बीजेपी नेता अरजून सिंग ने कहा है कि भारती एतिहास में जिस भी राजनेता ने अपना आदरश बनाया है उसे विनाश का सामना करना पड़ा है या आज तक का इतिहास है मायावती हों या दक्षिन के बड़े राजनेता जिस भी राजनेता की पूजा की गई है वे विनास की ओड ले गए है वहीं बता दे कि मशुहूर क्ले मॉडलर मिन्टु पाल अपने कुमार तुली स्टुडियो में फाइवर ग्लास की मुर्ती बना रहे है इस बीट बता दे कि मिन्टु पाल ने कहा है कि अविचार कॉलकता में होने वाली थीम पूजा से आया है इसलिए थीम पूजा के समय सभी कलब चाहते हैं कि कलब आगे बज़े और कुछ नया दिखा तो उन्होंने मुझस से बात की है मैंने बताया है क्यों ना मुख्यमंत्री मम्ताविनर जी को माद दुर्गा के रूप में चित्रित किया जाए क्योंकि वह बंगाल के लोगों बंगाली समाज के लिए कन्यासरी जूबोश्री और स्वास्त साथी लखीर भंडार जैसी योजनाएं लाई है यह कोई राशनितिक मुद्दा नहीं है किसी भी मुख्यमंत्री ने समाज के लिए इस तरह से काम नहीं किया है वह जो भी प्रोजेक्ट ममता लेकर आई हैं वह कोई नहीं लाया है अब बंगाल की पूजा समीती लोगों को अपने काम को लोगों के सामने लाने के लिए की ममता जी ने ये काम किया है और उन्हें देवी का रूप माना जाता है आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कॉमेंट बॉक्स में लिखिए बागी और खबरों के लिए जुड़े रहे एस पीन नाइन नियूस के साथ